देश में एक जुलाई से तीन नए कानून लागू हो गए हैं जिसके बाद जबलपुर हाई कोट में नागरिक सुरक्षा सहिंता से जोड़ा पहला मामला सामने आया है जहां हाई कोट ने शिकायत पर नए कानून के तहट पुलिस को कारवाई करने के निर्देश दिये हैं दरसल यह याचिका कथावाचक पंडिट धिरेंदर किशने सास्त्री पर आपत्ती जनक टिपड़ी करने पर लगाई गई है जहां कोट ने अपने फैसले में कहा है कि बागेस और धाम के धिरेंदर किशने सास्त्री पर आसोबनी टिपड़ी पर पुलिस केस दर्ज करे समय सीमा में जाच भी करे यदि इस मामले में फायार नहीं बनती है तो पुलिस याचिका करता को इसकी लिखित कौपी भी दे साथ ही उस लिखित कौपी में यह भी बताए कि मामला नहीं बनता तो क्यों नहीं बनता ताकि उस अधार पर याच्का करता आंगे की कारवाई कर सके अधारा 173 में विधिवत रूप से यह कहा गया है कि यदि कोई शिकायत आती है तो उसका निराकरण 14 दिवस के भीतर होना है और यदि पुलिस अधिकारी करमचारी या थाने को लगता है कि यह 14 दिवस के भीतर लगता है कि इस विशे में प्रात्मी की दर्ज नहीं की जा सकती एफाई यार दर्ज नहीं की जा सकती तो ऐसी स्थिती में उस फरियादी को उस विकती को सूचना देनी पड़ेगी कि हम आपके मुकदमे को दर्ज नहीं कर सकते हैं आप अब जा करके परिवाद पेश कर सकते हैं मगर इस केस में ऐसा नहीं हुआ माननी उचनाले ने कहा कि हर बात में निचली अदालत में जाने से या अदालत या पुलिस के चक्कर लगवाने से विकती का शिकायद जो है वो खराब होती है चुबद होती है और उसको फ्रस्टेट होती है ऐसी स्थिती में माननी उचनाल इतने रिट पेटिशन को मेंटेनेबल पाते हुए थाने को आदेश दिया गया पुलिस को आदेश दिया गया है कि फर्यादी के द्वारा अमीश तिवारी के द्वारा जो शिकायत की गई है उसका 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 नुसंधान करें और प्रात्मी की साइकोट का पहला आदेश था इस दोरान कोट ने नागरिक सुनच्छा सहींता की ब्याख्या भी की जहां कोट में याचका करता की ओर से पैरवी सीनियर एड़ुकेट पंकच दुवे ने की थी वर्तलब है कि पंडोखर सरकार गुरू सर्ण सर्मा ने बागे सुर्धाम के पंडित धिरेंद सास्त्री पर टिपड़ी की थी जहां इस मामले में गोटे गाउं थाने में शिकायत दर्ज कराई गई थी लोकल एटीन के लिए आकाश निशाथ जबलपुर